Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार सरकार की तरफ से निकल के आ रही दो बड़ी अपडेट के बारे में। दोस्तों, बिहार कृषि विभाग और बिहार ई लाभार्थी पोर्टल की तरफ से जो है दो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। ऐसे में अगर आप यहाँ पे जो है विधवा पेंशन, विकलांग पेंशन या फिर जो है आप वृद्धा पेंशन का लाभ लेते हैं तो ऐसे में ये अपडेट जो है आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकती है। साथ में दोस्तों, अगर आप कृषि विभाग के किसी भी योजना का लाभ लेते हैं तो ऐसे में आपको जो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक का जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं जो है कृषि विभाग की भी एक अपडेट के बारे में जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक का देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं ई लाभार्थी पोर्टल के बारे में। दोस्तों, अगर आप यहाँ पे वृद्धा पेंशन, विकलांग पेंशन या फिर विधवा पेंशन का लाभ ले रहे हैं तो अगर आपने अभी तक अपना जीवन प्रमाण पत्र सबमिट नहीं किया है, जो कि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से सबमिट होता है, तो अब जो है जीवन प्रमाण पत्र आप अभी फिलहाल सबमिट नहीं कर पाइएगा। jeevan pramanpatra सबमिट होना जो है बंद कर किया जा चुका है, यानी कि ई लाभार्थी पोर्टल पर एक नया अपडेट जारी हुआ है कि अब जो है जितने भी लाभार्थी हैं जिन्होंने अभी तक जीवन प्रमाण पत्र नहीं सबमिट किया है वो जो है अभी फिलहाल जीवन प्रमाण पत्र सबमिट नहीं कर पाएंगे। मैं आपको जो कुछ इस प्रकार से कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखा देता हूं कि जब आप अपना जो है ई लाभार्थी पोर्टल ओपन कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से अभी जो है आपको दिखाई देगा। जब आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपको जो यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा होगा कि अगले आदेश तक जो है यहाँ पे जो जीवन प्रमाण पत्र है उसको बंद कर दिया गया है। अभी आप जो है फिलहाल जीवन प्रमाण पत्र नहीं बना सकते हैं, आप ना ही ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं ना ही ऑफलाइन जो है अपना जीवन प्रमाण पत्र सबमिट कर सकते हैं। अब कब तक ये बंद रहने वाला है इसके बारे में कुछ भी अपडेट नहीं दिया गया है कि कब तक जो है यहाँ पे आपका ये जीवन प्रमाण पत्र सबमिट नहीं होगा। जैसे ही जीवन प्रमाण पत्र सबमिट होना शुरू होगा मैं आपको जो एक प्रॉपर वीडियो बनाकर जानकारी दे दूंगा कि फिर से जो है जीवन प्रमाण पत्र सबमिट होना शुरू हो चुका है। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आप कृषि विभाग के योजनाओं का लाभ लेते हैं तो यहाँ पे बिहार कृषि विभाग की तरफ से एक नई अपडेट जारी की गई है कि बिहार कृषि विभाग में जो डीजल अनुदान आप लोगों को दिया जा रहा था वो डीजल अनुदान फिलहाल के लिए बंद कर दिया गया है। यानी कि दोस्तों अब जो है किसानों को डीजल अनुदान नहीं दिया जाएगा, डीजल अनुदान जो है पूरी तरीके से बंद किया जा चुका है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि खरीफ फसल 2020 में जो है आप लोगों को डीजल अनुदान का लाभ नहीं दिया गया था, जबकि खरीफ फसल में जो है पांच डीजल अनुदान मिलता था और रबी फसल में जो है आपको तीन डीजल अनुदान दिया जाता था। ऐसे में दोस्तों खरीफ फसल में आपको एक भी किस्त यहाँ पे नहीं दिया गया, एक भी जो है डीजल अनुदान नहीं दिया गया। तो अब जो है यहाँ पे डीजल अनुदान पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है। इस बार जो रबी फसल आप लोग लगाइएगा इसमें भी आपको जो है डीजल अनुदान नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे जो है कृषि विभाग की तरफ से पूरा जो है अपडेट जारी कर दिया गया है। मैं जो आपको कुछ यहाँ पे दिखा देता हूँ, कुछ इस प्रकार से जो यहाँ पे पेपर कटिंग यहाँ पे जारी किया गया है, जिसमें कृषि मंत्री ने खुद यहाँ पे जो है अपडेट दिया है कि अब जो है डीजल अनुदान पूरी तरीके से बंद किया जा चुका है, अब जो है किसानों को लाभ डीजल अनुदान का नहीं मिलने वाला है। हालांकि दोस्तों आपको बताएं कि यह योजना नहीं हटाया गया, योजना अभी भी चल रहा है। यहाँ पे जब योजना का जो है किसी भी प्रकार का जरूरत होगी तो इस योजना को फिर से दोबारा लाया जा सकता है, लेकिन अभी जो है फिलहाल के लिए डीजल अनुदान पूरी तरीके से बंद किया जा चुका है। अब जो है किसी भी प्रकार का डीजल अनुदान किसानों को नहीं मिलने वाला है। तो यही जो है दो अपडेट जो है एक ई लाभार्थी पोर्टल और एक जो है कृषि विभाग की तरफ से निकल के आ रही थी, दोनों के बारे में मैंने आपको जानकारी दे दिया।
I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।